परिचय हम जानते हैं कि कोशिका जीवन की संग्रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है क्या आप जानते हैं कि इसका वास्तव में क्या आर्थ है? इसका आर्थ है कि एकल कोशिका जीवन के सभी आधार भूत कार कर सकती है जैसे ग्रहन किये गए भोजन और श्वसनी गैसों का परिवहन करना श्वसन उत्सर्जन इत्यादी उत्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे कोशिका को परिभाशित करना कोशिका सिध्धांद को समझना कोशिका के लक्षणों को जानना कोशिका के क्रियात्मक शित्रों को समझना कोशिका के विभिन आकारों को जानना विभिन कोशिका मापों को समझना कोशिका कोशिका सभी सजीव जीवों की सनरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है और मानव शरीर के मूलभूत अंग हैं वयसक मानव शरीर में 75 ट्रिलियन कोशिकाएं होती हैं प्रतेक कोशिका प्रकार विशिस्ट कार करती है मरिश्यों में 200 कोशिका प्रकार होते हैं अंग्रेस सुक्ष्म दर्शिय वग्यानिक रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में सबसे पहले शब्द कोशिका का वड़न किया था उन्होंने कार्क के पतले टुकडे का अध्ययन करके कोशिकाओं की खोच की और इन में मदुमक्की के छटे के समान छोटे छोटे बॉक्सों को कोशिकाओं का नाम दिया उनका विचार था कि कोशिकाओं केवल पौधों और कवगों में माजूद है सबसे पहले एंटनी वान लिवन हॉक 1683 ने अपने घर में बनी सूख्ष्म दर्शी का उप्योग करके जीवाणू, प्रोटजोवा, लाल रुधिर कोशिकाओं और शुकराणू आदी जैसी मुक्त कोशिकाओं का अवलुकन किया था उन्होंने इन्हे सूख्ष्म जीव कहा उन्होंने मचली, पक्षी, मेंढग, कुत्तों और मनिश्यों की रुधिर कोशिकाओं का भी अवलुकन किया इसलिए ये ग्यात हुआ कि कोशिकाओं जन्तूँ तथा पाधपूं दोनों में पाई जाती है कोशिका सिध्धान्थ 1838 में मेल्थियस स्लाइडेन एक जर्मन वनस्पती विग्यानिक ने बहुत सारे पौधों के अध्यान के बाद पाया कि ये पौधे विभिन प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं जो पौधों में उत्कों का निर्मान करती है 1849 में थियोडोर श्वान एक ब्रीटिश प्राने विग्यानिक ने विभिन प्रकार की जन्तु कोशिकाओं का अध्यान किया और बताया कि कोशिकाओं में एक पतली बाहे परत होती है जिसे आजकल जीव द्रविचिली कहते हैं इसके आधार पर श्वान ने प्रतिपादित किया कि जन्तुओं और पौधों का शरीर कोशिकाओं और उनके उत्पादों से मिलकर बना है उन्होंने निशकर्ष निकाला कि कोशिका भित्ती की उपस्तिती पादप कोशिकाओं का एक विशिष्ट लक्षन है 1849 में स्लाइडेन और श्वान ने संयुक्त रूप से कोशिका सिध्धान्द को प्रतिपादित किया 1858 में रडोल्फ बडचो एक जर्बन चिकिसक ने कोशिकी ये पैथालोजी के विस्तरित अध्यन के बाद ये निशकर्ष निकाला कि कोशिकाओं पहले से उपस्तित कोशिकाओं से ही उत्पर्न होती है मूल कोशिका सिध्धान्द के साथ साथ आधोनिक कोशिका सिध्धान्द में चार कथन निहित है कोशिकाओं के लक्षन कोशिकाओं बेहत जटिल और संगटित होती है इनमें एक आनुवन्शिक कारिक्रम और इसके उप्योग के साधन होते है योदपादन करने में भी सक्षम होती है। ये उर्जा का अधिक्रहन और उप्योग करती है। इसके अलावा ये विभिन रासायनी कभी क्रियाओं और यांतरिक कतिविधियों को संपन्न करती है। ये उद्धीपन और स्वाता नियमन की प्रतिक्रिया करने में भी सक्षम होत कोशिका के तीन क्रियात्मक्षेत्र हैं, जीव द्रव इछिली, कोशिका द्रवे और किंद्रक। जीव द्रव इछिली और केंद्रक के बीच उपस्दित होता है। केंद्रक, केंद्रक जिली से घिरी एक सनचना है, जिसके गुण सूत्रों में डीने होता है। मूलियांकन आगे बढ़ने से पहले आए देखें आपने कितना सीखा। सही विकल्प को उठा कर उसके संगत स्थान पर रखें। कोशिका आकार विभिन जीवों में कोशिकाओं के अलग-अलग आकार होते हैं। अमीबा और श्वेत कोशिकाओं का निश्चित आकार नहीं होता है, क्यूंकि उनमें पादाब होते हैं। गाल की कोशिकाएं चप्टी होती है। जर्म कोशिकाएं घनाब रूप में होती है। आत्र की कोशिकाएं स्तंबी होती है। यक्रित की कोशिकाएं बहु भुजिये होती है। वसा कोशिकाएं गोलाकार होती है। पहरा मीश्यम स्लीपर के आकार का होता है। मुर्गी का अंडा अंडा कार होता है। चिकनी, पीशियां तर्गू के आकार की होती हैं। वर्णक कोशिकाएं क्रोमेटोफोर शाकित होती हैं। पीशियां या तंत्रिका, तंतू, लंबे सूत्र जैसे होते हैं। दूई बीच पत्री पौधों के रंद्रों की द्वार कोशिकाओं का आकार सीम के आकार जैसा होता है, जबकि एक बीच पत्री में डंबल के आकार की होती है. कोशिकाओं की माप अलग-अलग जीवों में कोशिकाओं की माप काफी भिन्न होती है सबसे चोटी ग्यात कोशिकाएं प्लियोरो निम्योनिया जैसे जीव PPLO, माइकोप्लाजमा, गैली सेप्टिकम की हैं जिनकी माप लगभग 0.1 माइक्रो मीटर है सबसे बड़ी जन्तु कोशिका शुतुर मुर्ग का अंड़ा है और इसकी माप लगभग 170 गुणा, 135 मिलीमीटर है प्लोकेरियोर्टिक कोशिकाओं की माप 1-10 माइक्रो मीटर तक होती है जबकि यूकेरियोर्टिक कोशिकाओं का कार 10-100 माइक्रो मीटर तक होता है पौधों में सबसे बड़ी कोशिका एसिटा बुलेरिया हरे शैवाल की है जिसकी माप लगभग 6-10 सेंटिमीटर तक है मानव शरीर में अधिकतर कोशिकाएं लंबाई में 2-3 माइक्रो मीटर और परीधी में 20-30 माइक्रो मीटर के बीच होती है मानव शरीर में तंत्रिका कोशिका सबसे लंबी कोशिका है जो लगभग 3-5 लंबी होती है क्या आप जानते हैं शब्द साइटोलोजी की खोज 1893 में हर्ट विगने की थी मैक्स शूलजे ने 1861 में जीव द्रव्विका सिधान्त प्रतिपादित किया सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं कोशिकाएं विस्तरित रूप से दो प्रकार पादप कोशिका और जन्तु कोशिका में विभाजित हैं लैमार्क ने सबसे पहले बताया कि जीवित प्राणी कोशिकाओं के बने हैं शब्द जीव द्रवे की खोज पुरकिंचे ने की थी स्लाइड एन वाश्वान ने 1838-1849 में कोशिका सिध्धांद प्रतिपादित किया वे जर्मन जीव वेक्यानिक थे कोशिका सिध्धांद का एक अपवाद वाइरस हैं शब्द कोशिका की खोज रॉबर्ट हुग ने की और कोशिका को उन्होंने ही सबसे पहले देखा था रॉबर्ट हुग द्वारा कार्क के पतले टुकडों में खोजी गई कोशिकाएं वास्तों में कोशिका भित्तिया थी केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन द्वारा की गई बिर्चोंने कोशिका वंशवली प्रतिपादित की की कोशिकाओं का निर्मान सदयोप पूर विस्थित कोशिकाओं से होता है उन्होंने ओमनिस इ सेलूला कहा शब्द सार कोड काउपयोग डुजार डिन द्वारा कोशिकाओं के सजीव पदार्थों के लिए किया गया था प्रकाश सुख्ष्म दर्शी से देखा गया निवनतम कोशिका आकार 0.25 माइक्रो मीटर है जीव द्रवे जटिल कॉलाइडी विलियन है और शरीर के कुलभार का 95 प्रदिशत बनाता है ये जीवन का भौतिक आधार कहलाता है डियो टो चेट ने सबसे पहले बताया था कि एक व्यक्ति में अनेक विभिन प्रकार की कोशिकाओं होती हैं कोशिकाओं अपने आकार, माप और कारियों में भिन होती हैं एक कोशिकी जीवों में कोशिका आकार जीव द्रवे जिली द्वारा बनाया जाता है उधारन, पैरामीश्यम और बाही कंकाल अधिकतर पौधों और जंतों में कोशिकाओं का आकार निश्चित होता है रूप से जीव द्रव के प्रिष्ट तनाओं, श्यानता, आसन कोशिकाओं द्वारा किया गया यांत्रिक कार्रे और कोशिका जिली की द्रड़ता पर निभर करता है। उधारन, अनेक जन्तूओं के अंडे तर्क रूपी होते हैं। उधारन, चिकनी पेशी तन्तू लंबे होते हैं। उधारन, तंत्रिका कोशिकाओं शाखित होती हैं। उधारन, तवचा के क्रोमेटोफोर या वर्नक कोशिकाओं चक्रिक होती हैं। उधारण, एरित्रोसाइट या लाल रुधिर कोशिकाएं आधी, विभिन कोशिकाओं की माप काफी भिन होती है, कुछ पादाप और जन्तू कोशिकाओं को नगन आखों से देखा जा सकता है, अधिकतर कोशिकाओं को केवल सूख्ष्म दर्शी से ही देखा जा सकता है, कोशिकाओं की माप जीवाणों की बहुत छोटी कोशिकाओं 0.2 से 5.0 माइक्रो मीटर से लेकर, शुत्र मुर्ग के बहुत बड़े अंडे यानी 18 सेंटिमीटर तक होती हैं, और पाथों में सबसे बड़ी कोशिका साइकस का भी जांट है, मनुश्यों की कुछ तंत्र का को मेटा बुलेरिया की उंचाई लगभग 10 सेंटिमीटर होती है, प्रो केरियोटिक कोशिकाओं की लंबाई प्राया 1 से 10 माइक्रो मीटर के बीच होती है, यू केरियोटिक कोशिकाओं औसतन बड़ी होती हैं, जो लगभग 10 से 100 माइक्रो मीटर के बीच होती हैं, एक कोशिक जीवों में अमीबा प्रोटियस सबसे बड़ा है, जसकी लंबाई 0.6 mm या 60 µm होती है। बहु कोशिके जीवों की विशिष्ट कोशिकाओं की माप 20 से 30 µm के बीच होती है। सबसे चोटी कोशिकाओं माईको प्लास्मा गैली सेप्टिकम की हैं, जो वाइरस और जीवानों के बीच का मध्यवर्ती जीव है। उसकी माप लगभग 0.0 µm है।